करेले तो आपने हज़ारों बार अपने घर बनाए होंगे, लेकिन इस तरह के बहुत ही टेस्टी बिना कड़वा लगे भरवा करेले आपने पहले नहीं बनाए होंगे। तो चलिए देर किस बात की स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिए हैं ढाई सौ ग्राम करेले। करेलों को बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने धो लिया है और धोने के बाद अब हम इन्हें छीलेंगे। ये जो करेले बन रहे हैं ना, ये बिल्कुल भी कड़वे नहीं बनते हैं और ये बड़े हों या बच्चे हों सभी को पसंद आते हैं। तो यहाँ पर ये जो करेले हैं इनको आपको ऐसे छील लेना है, इनका छिलका निकाल देना है। तो सारे करेलों को हम ऐसे ही छील कर तैयार कर लेंगे, लेकिन ये जो छिलका निकल रहा है ना, इसे हमें फेंकना नहीं है, इसका इस्तेमाल भी हम करेंगे, लेकिन कैसे करेंगे वो मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाली हूँ। तो सारे करेले मैंने ये छील कर कर लिए हैं तैयार। ये देखिए हमने करेले एक साइड रख लिए हैं और जो छिलके निकले हैं ना उन्हें भी एक साइड रख लिया है, इन्हें फेंकना नहीं है। अब ये जो करेले हैं ना, हम इन्हें भरवा बना रहे हैं, तो इसके लिए आप क्या करें, बीच में इनमें कट का निशान लगाएं। देखिए इस तरीके से एक तरफ से बीच में से ऐसा कट करेंगे और इनके अंदर जो बीज है ना उन्हें आप चाहें तो ऐसे निकाल लें। देखिए जो पके हुए लाल लाल से बीज होते हैं ना उन्हें तो आप फेंक देना, लेकिन इस तरीके के जो कच्चे सफ़ेद बीज होते हैं ना उन्हें आप इन छिलकों में ही डाल देना, ठीक है। इनका इस्तेमाल भी हम इसी सब्ज़ी में करेंगे, लेकिन पहले हम इन्हें करेले के अंदर से ऐसे निकाल लेते हैं, क्योंकि मसाला भरने के लिए जगह चाहिए, तो आप ये बीज ऐसे निकाल कर इन्हीं छिलकों के अंदर डाल दें। तो सारे करेले से हमने इसी तरीके से बीज निकाल लिए हैं। जो लाल से बीज निकले थे उन्हें मैंने फेंक दिया, ठीक है। उनका इस्तेमाल इसमें हमें नहीं करना है, वो पके हुए बीज होते हैं, हार्ड होते हैं, खाने में अच्छे नहीं लगते हैं। अब यहाँ पर आपको लेना है नमक। ये छिलके और जो बीज हैं इनमें आधा चम्मच मैंने नमक डाल दिया है और एक चम्मच नमक मैंने करेलों के ऊपर डाल दिया है। ये हम इसलिए कर रहे हैं कि इन छिलकों और करेलों का कड़वापन दूर हो जाए। तो नमक को बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे इन छिलकों में, और जो करेले हैं ना उन पर भी ऐसे हाथों से अंदर और बाहर अच्छी तरीके से नमक को मसल देंगे। इससे करेलों का जो कड़वापन होता है वो बिल्कुल दूर हो जाता है, बिल्कुल भी कड़वे करेले नहीं बनते हैं। तो हमने नमक को अच्छी तरीके से सभी करेलों के ऊपर रगड़ दिया है। और अब आप क्या करेंगे, आप इन्हें पंद्रह से बीस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक है। और पंद्रह बीस मिनट बाद अब देखिए जो करेले हैं ना उन्होंने नमक के बाद काफ़ी सारा पानी छोड़ दिया है। तो पहले ये जो छिलके और बीज है ना इन्हें निचोड़ लेते हैं, सारा कड़वापन इस तरीके से निकल जाएगा। देखिए नमक लगाने के बाद इनमें से काफ़ी सारा पानी निकल रहा है, ये कड़वा पानी है। और आपको ये बीज और जो छिलके हैं ना निचोड़ निचोड़ कर अलग रख देने हैं। सारा कड़वापन इनका निकल चुका है, लेकिन इन्हें ऐसे ही इस्तेमाल नहीं करना है। अभी तो ये जो करेले हैं ना इन्हें भी हम ऐसे निचोड़ लेते हैं। तो सारे करेलों को ऐसे निचोड़ कर अलग रखते जाएं।
और अब आपको एक बर्तन में साफ़ पानी लेना है और इन्हें दो तीन बार साफ़ पानी में अच्छी तरीके से धोना है, ताकि से इनके ऊपर जितना भी नमक लगा हुआ है ना वो सब निकल जाए, वरना ये जो हमारे करेले हैं ना बहुत ज़्यादा खारे हो जाएंगे और खाए भी नहीं जाएंगे। तो अच्छी तरीके से इन्हें दो तीन बार धो लें और ऐसे निचोड़ निचोड़ कर अलग रख लें। इस तरह इनका कड़वापन बिल्कुल निकल जाता है और इनमें जो लगा हुआ नमक है ना वो भी निकल जाता है। तो सारे करेले हमने धो लिए हैं और अब हमें क्या करना है, जो छिलका और बीज हैं उन्हें भी अच्छी तरीके से पानी में डालकर ऐसे धो लेना है ताकि से इनमें लगा हुआ नमक भी निकल जाए। तो ये देखिए इस तरह दो तीन बार आपको धोना है।
इन करेलों को बनाने में थोड़ी सी मेहनत तो लगती है, थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, लेकिन रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आता है। जो करेले हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, बिल्कुल कड़वे नहीं बनते। तो ये हमने बीज और छिलके निचोड़ कर इस तरीके से रख लिए हैं। करेलों को सुपर टेस्टी बनाने के लिए मैंने ये एक कच्चा आम लिया है, जिसे कुछ लोग अमिया या कैरी भी बोलते हैं। तो ये जो आम है ना कच्चा, इसे आपको पहले धो लेना है और उसके बाद इसे छील लेना है। कच्चे आम का इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इससे करेले बहुत ही बढ़िया लगते हैं।
अब ये जो कच्चा आम है ना इसे हम ग्रेट कर लेंगे। तो कच्चे आम को घुमा घुमा कर सभी तरफ से घिस लें और बीच में जो गुठली वाला हिस्सा है ना उसे आप छोड़ दें। तो यहाँ पर देखिए हमने घुमा घुमा कर सारे कच्चे आम को घिस लिया है, इसके ये लच्छे तैयार कर लिए हैं और इनका इस्तेमाल हम इस करेले की सब्ज़ी में करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम स्टफिंग तैयार करेंगे। तो गैस पर रखा है एक पैन और इसमें दो से तीन चम्मच oil डाल दें। जब oil गर्म हो जाए तो आप इसमें आधा चम्मच डाल दें जीरा और दो पिंच इसमें हींग डाल दें। अब इसमें जा रही है प्याज। मैंने एक बड़े साइज़ की प्याज को दरदरा सा पीस कर लिया है। आप चाहें तो इसे बारीक कट कर सकते हैं, लेकिन एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाएंगे। इसे मैंने दरदरा सा पीसा है और oil में डालकर इसे हम भून लेंगे। ठीक है, तो लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर इसे आपको भून लेना है। जब प्याज हल्की भुन जाए तो इसमें आप डाल दें आधा चम्मच लहसुन। लहसुन को मैंने घिस के डाला है, आप चाहें तो अदरक लहसुन पेस्ट डाल सकते हैं। इसे भी प्याज के साथ में आपको भून लेना है।
जब प्याज का कलर इस तरीके से लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तब आपको इसमें करेले के छिलके और बीज डाल देने हैं। ठीक है, इन्हें भी प्याज के साथ में आपको भून लेना है। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर ही ये प्रोसेस आपको करना है। तो यहाँ पर इस तरीके से दबा दबा कर इसे भूनना है ताकि करेलों में जो पानी है ना वो भी सारा निकल जाए और बहुत ही बढ़िया स्टफिंग हमारी बनके तैयार हो। अच्छे से ऐसे दबा दबा कर इसे आप लगभग तीन से चार मिनट के लिए भून लेंगे। और जब ये इस तरीके से तैयार हो जाएगा तब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले जा रहा है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच दरदरा पिसा हुआ सौंफ पाउडर, ये आप ज़रूर डालिएगा, इससे करेले टेस्टी बनते हैं। एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और एक चौथाई चम्मच इसमें जा रहा है नमक। नमक मैं इसमें कम डाल रही हूँ क्योंकि हमने करेलों में और इसके छिलके और बीजों में पहले से ही नमक लगाया था, तो इसलिए आपको इसमें नमक कम ही डालना होता है, क्योंकि चाहे हम इसे कितनी बार भी धो लें लेकिन हल्का सा नमक का इसमें टेस्ट रह ही जाता है, तो नमक आप थोड़ा कम ही डालें। सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करने के बाद मसाले को अच्छे से भून लें। अब इस तरह जब मसाला भुन के तैयार हो जाए तो लास्ट में आपको इसमें डालना है कच्चा आम जो हमने घिस के तैयार किया था। इसे मिक्स कर देंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से लगभग दो मिनट के लिए अब इस मसाले को आपको कुक करना है। अगर आपके पास कच्चा आम ना हो तो इसकी जगह आप डेढ़ चम्मच आमचूर पाउडर डालें, लेकिन कच्चा आम डालेंगे तो टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आएगा, तो इसलिए एक बार इस तरह बनाएं। तो स्टफिंग तैयार है, गैस का फ्लेम ऑफ करें, स्टफिंग को एक बर्तन में निकाल कर ठंडा कर लें। और अब ये जो करेले हमने तैयार किए थे इसके अंदर हम स्टफिंग भरेंगे। स्टफिंग बहुत ही अच्छे से भरेंगे तभी करेले टेस्टी बनेंगे। तो ये देखिए अच्छी तरह हमने इसे भर दिया है। और अब चाहें तो आप इन्हें ऐसे ही रख सकते हैं या फिर आप इन्हें किसी धागे से इस तरीके से बांध सकते हैं ताकि से इन्हें कुक करते समय स्टफिंग बाहर ना निकले। तो यहाँ पर मैं इस तरीके से धागे से इन्हें बांध रही हूँ।
आपको इस तरीके से करेले के ऊपर धागा लपेट देना है और फिर बस धागे को तोड़ देना है। कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, आसानी से ये काम हो जाता है। तो बस सारे करेलों को ऐसे ही स्टफिंग भर के धागा लपेट कर आप तैयार करें। तो यहाँ पर अब मैंने सारे करेले तैयार कर लिए हैं और अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ गैस पर मैंने पैन रखा है और इसमें हम थोड़ा सा oil डाल देते हैं। बहुत ज़्यादा oil नहीं डालना है, तीन चम्मच के करीब oil डाल दें। जब oil गर्म हो जाए तो आप ये करेले इसके अंदर रख दें। गैस का फ्लेम आप लो रखेंगे और लो फ्लेम पर अब आप इन्हें कुक करेंगे।
और अब आप इन्हें चार पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर ऐसे ही कुक होने दें। तो यहाँ पर पाँच मिनट बाद अब ये जो करेले हैं ना, इन्हें आपको ऊपर नीचे कर देना है। करेले बहुत ही बढ़िया तैयार हो रहे हैं और देखिए जो हमने धागा इनके ऊपर लपेटा था ना, उसकी वजह से इनके अंदर से मसाला भी नहीं निकल रहा है। बहुत ही मज़ेदार से स्टफ़ करेला हमारे तैयार हो रहे हैं। तो बस आपको ध्यान रखना है कि लो फ्लेम पर ही इन्हें कुक करें, गैस का फ्लेम मीडियम या हाई ना रखें, वरना करेले जो है जल जाएंगे। फिर से इन्हें पाँच मिनट के लिए कवर कर देते हैं। और अब देखिए जो करेले हैं पूरी तरीके से कुक हो गए हैं, अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं। तो बस गैस का फ्लेम ऑफ करें और करेलों को निकाल लें। अगर आपके करेले इस स्टेज पर थोड़े से हार्ड हैं तो चार पाँच मिनट और पकाएं। तो यहाँ पर मैंने करेलों को निकाल लिया है और अब ये जो इनका धागा है ना, इसे हम हटा देंगे। बहुत ही आसानी से हट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। हल्के से ठंडे हो जाए ना करेले, तब आप ये धागा आसानी से निकाल सकते हैं। अब इन भरवा करेलों को आप पूरी पराठे चपाती किसी के भी साथ खा सकते हैं। सुपर टेस्टी, बिना कड़वा लगे हुए भरवा करेले की सब्जी है तैयार। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। मेरे channel tasty food with Sangeeta को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करें।